मेरे प्रिय दोस्तों, आप लोग बार-बार कमेंट कर रहे थे कि सर नाटक के और उसके विषय वस्तुओं पर एक और वीडियो लेकर के आइए। तो मुझे लगा कि हाँ, कुछ छूटा हुआ जो नाटक है उसके जो विषय वस्तु हैं उस पर भी एक वीडियो बना दिया जाए, क्योंकि एक परीक्षा में एक प्रश्न इसमें से आता है। तो आइए, जो कुछ खास नाटक है वह किन विषय वस्तु पर आधारित है, ये उसका वीडियो आपके सामने प्रस्तुत है। देखिए, जो पहला नाटक है, देखिए बिना दीवारों का घर, यह किस विषय वस्तु पर आधारित है? इसमें पति पत्नी के बीच तनाव का चित्रण किया गया है। दूसरा देखिए बंधुआ मजदूर, यह जो है बच्चों की व्यवस्था और त्रासदी का चित्रण है। अगली जो नाटक है उसका नाम है दुल्हन एक पहाड़ की, यह इजिबेल एंड्रेस की कहा एकांकी ब्राइड फ्रॉम द हिल्स पर आधारित है ये, ठीक है ना। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो आप इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक और शेयर तो सब लोग कीजिए। एक कंठ विस्पाई शिव और सती की पौराणिक कथा पर आधारित है। अग्निलीक राम के जीवन चरित्र पर आधारित है। एक प्रश्न मृत्यु महाभारत की कथा पर आधारित है, ठीक है। इस तरह से जो है आप इसको याद करते चलें। उसके बाद अंधा युग या जो है महाभारत के अवसान के बाद की स्थिति पर आधारित है, ठीक है। इसके बाद देखिए <clears throat> कहें कबीर सुनो भाई साधो, ये देखिए कबीर के व्यक्तित्व पर आधारित है। इसके बाद कलंदर, कलंदर जो है इसको देखिए, ये कलंदर सूफियों की मस्ती आज़ादी का चित्रण है, ठीक है। उसके बाद no man's no man's land, ये देखिए नो मेंस लैंड हिंदुस्तान के बंटवारे की त्रासदी का चित्रण इसमें है। ये सब ऐसे पूछता है, जिसे देखिए ये सब इंपॉर्टेंट हमें लग रहा है, जो इंपॉर्टेंट है उसको मैं आपको बता दे रहा हूँ। जैसे ये नो मेंस लैंड ये इंपॉर्टेंट लग रहा है, कलंदर भी इंपॉर्टेंट लग रहा है, ठीक है। फिर एक प्रश्न मृत्यु भी इंपॉर्टेंट लग रहा है, फिर अग्निलिक भी इम्पोर्टेंट लग रहा है। तो इसका आप जो है तैयार करते चलेंगे। और हाँ, एक चीज़ मैं आपसे जानना चाहता हूँ, इस पीजीटी के एग्ज़ाम के बाद कितने लोग ऐसे हैं जो अन्य फॉर्म अप्लाई किए हैं, जैसे जूनियर एडेड टेट का या फिर सॉरी जूनियर एडेड टीचर का या फिर यूपी टेट का या फिर सी टेट का, अगर आप आ, वो फॉर्म डाले हैं तो हमें प्लीज़ कमेंट करके बता देंगे कि क्या उस पर वीडियो हम अपलोड करें कि न करें, नहीं तो फिर मैं विषय वस्तु बदलना चाहता हूँ। वैसे तो मेरा प्रयास है कि बीस तारीख के बाद आपको जूनियर टेट का मैं सॉरी जूनियर एडेड टीचर का मैं तैयारी कराऊँ और उसी दौरान धीरे धीरे अभी यूपी टेट और सी टेट का भी तैयारी करवाते रहें ताकि जब भी उसका एग्ज़ाम हो आपके लिए कोई असुविधा न हो। ठीक है, आइए आगे। अभंग गाथा, अभंग गाथा जो है यह संत तुकाराम के जीवन पर आधारित है। प्रजा ही रहने दो महाभारत के कथानक पर आधारित है। चेहरे किसके चेहरे व्यवस्था के निरंकुशता व जनता की पीड़ा पर आधारित है। ये सब इंपॉर्टेंट लग रहा है। ये चेहरे किसके चेहरे ये व्यवस्था के निरंकुशता पर आधारित है, यह थोड़ा सा इसको ध्यान दे देंगे। अच्छा, उसके बाद ये भी इम्पोर्टेंट लग रहा है, ये तिलचट्टा नामक जो है ये इम्पोर्टेंट लग रहा है, ये ध्यान दीजिए, ये वाला, ये स्त्री पुरुष की यौन कुंठाओं का चित्रण, यह इसके पहले पीजीटी में पूछा भी जा चुका है। फिर अगला देखिए, योर्स फेथफुली, योर्स फेथफुली यह भी जो है यह केंद्रीय कर्मचारियों की हड़ताल व अधिकारियों की क्रूरता और स्वार्थपरता का चित्रण इसमें किया गया है। मरजीवा, मरजीवा देखिए यहाँ एक मिनट, ये देख लीजिए सोलहवां नंबर का ये मरजीवा, व्यक्ति वर्तमान समाज की विसंगतियों को अभिशप्त व्यक्ति की नियति का इसमें चित्रण किया गया है। ठीक है ना। आइए तेंदुआ देखिए सत्रह नंबर, मानव की पार्श्विक प्रवृत्ति का चित्रण किया गया है। ठीक है ना। रस गंधर्व जो है तत्कालीन राजनीतिक सामाजिक विसंगतियों का चित्रण किया गया है। बीस नंबर का देखिए, बुलबुल सराय आधुनिक राजनीतिक विसंगतियों पर व्यंग किया गया है। बीसवां देखिए, दुलारी बाई, दुलारी बाई का जो कथा वस्तु है पुराने अंधविश्वासों, संस्कारों, रूढ़ियों पर यह व्यंग्य है। एक तारे की आंख बहुत इंपॉर्टेंट लग रहा है मेरे हिसाब से, मुझे लग रहा है कि ये काफ़ी ये सब इंपॉर्टेंट है, आप इसको जो है कि देख लेंगे। एक तारे की आंख कबीर दास के व्यक्तित्व के आधार पर ये लिखा गया है। ठीक है ना। आइए नायक, खलनायक और विदूषक, यहाँ देखिए बाईस नंबर का नायक, खलनायक और विदूषक, दुष्यंत और शकुंतला के आचरण पर आधारित है, ठीक है ना। तेईस देखिए, बहुत अच्छा है, ये सब इम्पोर्टेंट लग रहा है, ये पूछा जा सकता है। सूर्य की अंतिम किरण से सूर्य की पहली किरण तक काफ़ी चर्चित है ये, ये, ये काफ़ी चर्चित है, ठीक है ना। इसको देख लीजिएगा, इसमें नारीत्व की सार्थकता की तलाश की गई है, ठीक है ना। आठवां सर्ग देखिए, आठवां सर्ग चौबीस नंबर का जो है, चौबीस नंबर का आठवां सर्ग कालिदास के कुमार संभव महाकाव्य के आठवें सर्ग पर आधारित है ये। उसके बाद देखिए शकुंतला की अंगूठी अभिज्ञान शाकुंतलम नाटक की पुनर्निर्मित है ये, ठीक है ना। कायदे ए हयात मिर्जा गालिब के जीवन पर आधारित है। सत्ताईस नंबर देखिए, सत्ताईस नंबर नेफा की एक शाम चीनी आक्रमणकारियों के समय की स्थिति है। दोस्तों आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब भी कर लीजिए, लाइक और शेयर तो तुरंत कर दीजिए, सब्सक्राइब भी तुरंत कर दीजिए क्योंकि बाद में आप भूल जाते हैं। अट्ठाईस देखिए, अब्दुल्ला दीवाना सामाजिक समस्या स्त्री पुरुष संबंध जीवन मूल्य पर आधारित है। फिर ये चिराग जल उठा टीपू सुल्तान के विदेशियों से युद्ध दिखाया गया है। और शुतुरमुर्ग, ये इम्पोर्टेंट लग रहा है, शुतुरमुर्ग, इसमें नेहरू कालीन राजनीति पर चोट किया गया है। तो इस तरह से ये इतना महत्वपूर्ण नाटक और इसके विषय वस्तु के बारे में आप जान चुके हैं। मुझे लग रहा है कि इस पर दो वीडियो जब बन गया, अब इससे ज़्यादा कुछ ज़्यादा मतलब ऐसा नहीं लग रहा है कि वो कुछ छूटा हुआ है। अगर छूटा हुआ है तो बहुत गौण जो नाटक है उसी के बारे में मतलब छूटा हुआ है, बाकी सब तो आपका कंप्लीट हो गया। तो आप जो है कि हमें कमेंट करके बताएंगे कि आगे आप किन किन चीज़ों के लिए फॉर्म अप्लाई किए हुए हैं, उसके लिए अगर आप वीडियो प्राप्त करना चाहते हैं तो उसके लिए मैं यहाँ से आपकी तैयारी करवा दूंगा, ठीक है ना। तो आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।